तरके देखें, पहला, सीता के पास 8200 रुपए हैं, जिसमें 100 रुपए के नोटों के दुगने नोट 500 रुपए के, तथा 100 रुपए के नोटों से तिगुने नोट 1000 रुपए के हैं, क्या आप बता सकते हैं कि सीता के पास 1000 रुपए के कितने नोट है? दूसरा 2890 रुपय को A, B वस C में इस प्रकार बाटिये कि A अनुपाद B बराबर 1 अनुपाद 2 तथा B अनुपाद C बराबर 3 अनुपाद 4 हो किसी भी दिये अनुपाद में किसी राशी को बाटना एक राशी X को तीन भागों में इस तरह बाटिये कि उन भागों में A अनुपात B अनुपात C का अनुपात हो यहां राशी X का मान वप्रकार कुछ भी हो सकता है और अनुपातो A, B, C का मान भी कोई भी प्राकृत संख्या हो सकती है हमें राशी X को A अनुपात B अनुपात C के अनुपात में बाटना है अतहा इसे हम इस तरह लिख सकते हैं A, K धन B, K धन C के बञाबर X कोश्टक में A, धन B, धन C, गुणा K बराबर X अतहा K बराबर X बटे कोश्टक में A, धन, B, धन C इसलिए X का पहला भाग A के अर्थात AX बटे कोश्टक में A धन B धन C X का दूसरा भाग B के अर्थात BX बटे कोश्टक में A धन B धन C X का तीसरा भाग C के अर्थात CX बटे कोश्टक में A धन B धन C हमने देखा कि राशी X को बाटने पर प्राप्त तीन भाग क्रमशह AX बटे कोश्टक में A धन B धन C BX बटे कोश्टक में A धन B धन C वदारन आठ पानी और दूद का एक मिशनरन 40 लिटर है इसमें 10 प्रतिशत पानी है बेशने वाले ने इस मिशनरन में और पानी मिला दिया नए मिशनरन में 20 प्रतिशत पानी है कितना पानी और मिलाया गया हल मिशनरन में पानी मिशनरन में पानी बराबर 40 लिटर का 10 प्रतिशत बराबर 40 गोनित 10 बटा 100 इसको हाल करेंगे अपन 10 एकम 10 दाहम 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 10 चौक 40 बराबर 4 लीटर तो मिश्रन में पानी हमने ग्याद किया 4 लीटर जो कि 40 लीटर का 10 परतिशात होता है 4 लीटर तथा दूद बराबर कुल 40 लीटर मिश्रन है इस मिश्रन में 4 लीटर पानी है तो दूद की जो मात्रा है वो 36 लीटर होंगी माना इस मिश्रण में एक्स लीटर पानी एक्स लीटर पानी और मिला दिया गया मिला दिया गया अब पहले मिश्रण जो था 40 लीटर का था उसमें पानी के 10 प्रदिश्य था वो 4 लीटर निकाले हमने दूद की मातरा 40 लीटर में 4 लीटर पानी है तो 36 लीटर दूद हो गया अब पानी में माना इस मिश्रण में एक्स लीटर पानी और मिला दिया गया है तो नए तब नए मिश्रण में पानी बराबर पहले पानी था 4 लीटर और एक्स लीटर पानी और मिलाया गया तो अब चार धन एक्स लीटर जो है वहाँ पानी है वह दूद वह दूद 36 लीटर है 36 लीटर दूद है यहाँ पे अब नए मिश्रण में अब नए मिश्रण में पानी 20 प्रतिशत है और दूद 80 प्रतिशत होगा अर्थात पानी और दूद का अनुपात बराबर 20 अनुपात 80 जो कि बताया गया है कि 20 अनुपात 80 है बराबर यह जो है एक अनुपात 4 हो जाएंगा 20 बटा 80 करेंगे 20 से कम 20 24 असी तो एक अनुपात 4 हो जाएंगा अतहा चार धन एक्स यह हमारा पानी है और 36 लिटर जो है हमारा दूद है बराबर यह जो है इसका अनुपात एका अनुपात 4 हमने निकाला है अब इसे तीरिया गुणा करेंगे तो यह हमें चार जो है तीरिया गुणा करने से चार कुष्टक में चार धन एक्स बराबर 36 को एक से गुणा करेंगे तो 36 गुणी तेक बराबर 4 चौक सोला धन 4 एक्स बराबर 36 बराबर 4 एक्स बराबर 36 रिण 16 यह 4 एक्स बराबर 20 यह एक्स बराबर 20 बराबर 4 बराबर 5 अर्थाथ अर्थाथ मिश्रण में 5 लीटर लीटर पानी और मिलाया गया मिलाया गया है इस तरह से हमने ग्याद किया कि मिश्रण में 5 लीटर पानी और मिलाया गया है यह इस प्राशन का हल होगा उधारन क्रमांक 8 समानुपात प्रोपोर्शन नवमी की वार्षिक परिक्षा में मार्या के विभिन विश्यों में अंक इस प्रकार हैं हिंदी में 78 बटे 100 अंग्रेजी में 35 बटे 50 संस्कृत में 30 बटे 50 गनित में 70 बटे 100 विज्ञान में 90 बटे 100 और सामाचिक विज्ञान में 72 बटे 100 आप विभिन विश्यों में मार्या के प्रदर्शन के बारे में क्या कह सकते हैं अंकों में तुलना करने के लिए सबसे पहले तो कुल अंकों के आधार को समान होना चाहिए यानि अंग्रेजी में यदि 50 में 35 है तो 100 में से 70 होंगे यानि 35 बटे 50 बराबर 70 बटे 100 भी लिख सकते हैं इसी तरह संस्कृत के अंकों को 30 बटे 50 बराबर 2 गुनित 30 बटे 2 गुनित 50 यानि की 60 बटे 100 ऐसे भी लिख सकते हैं अब आप निश्कर्ष निकाल सकते हैं वास्ताव में 35 बटे 50 और 70 बटे 100 या 30 बटे 50 और 7 बटे 100 तुल्य अनुपात है यानि ऐसे अनुपात जिनका मान समान है अर्थात 35 बटे 50 बराबर 70 बटे 100 या 30 बटे 50 बराबर 60 बटे 100 दो तुल्य अनुपातों के इस सम्मन को समानुपात, प्रोपोर्शन कहते हैं यदि A अनुपात B और C अनुपात D समान हो तो उन्हें ऐसे लिखा जा सकता है A अनुपात B बराबर C अनुपात D इसे ऐसे भी दश्या सकते हैं A. अनुपात B. समानुपात C. अनुपात D.